अगर आपके chrome ब्राउज़र में ये प्रॉब्लम आ रही है कि this site can't be reached, तो आप लोग उसको इस तरह ठीक कर सकते हैं। मैं आपको दो तीन स्टेप बताऊंगा, उनको फॉलो कर लेना है आप लोगों को, फिर आपका जो chrome है वो प्रॉपर वर्क करने लगेगा। अगर ऐसी प्रॉब्लम आपके फ़ोन में या chrome में आ रही है तो सबसे पहले आप लोगों को अपनी सेटिंग खोलनी है। सेटिंग में आपको ऐप वाले सेक्शन में जाना है। यहाँ पर आपको एक chrome का ऑप्शन मिलेगा, जो chrome ऐप होता है उस पर टैप करना है। chrome वाले ऑप्शन में आप लोग टैप करेंगे, फिर आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का, इस पर टैप करना है, फिर आपको ओके कर देना है। फिर आपको स्टोरेज वाले ऑप्शन में जाना है। फिर यहाँ से जब आप लोग स्टोरेज वाले ऑप्शन में चले जाएंगे तो आप लोगों को पूरा स्टोरेज दिख जाएगा कि इसने कितनी डेटा कंज्यूम की है। आप लोगों को जो इसका डेटा है chrome का, इसको आप लोगों को क्लियर कर देना है पूरा। आप लोग इसके डेटा को क्लियर कर देंगे, फिर आप लोगों को आप लोगों को क्लियर कैच कर देना है। फिर मैनेज स्पेस में जाके आप लोगों को पूरा डेटा जो chrome का है इसको क्लियर ऑल डेटा कर देना है। इससे आपका जो chrome है वो पूरा खाली हो जाएगा। फिर आप लोगों को बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर दूसरा स्टेप आपको फॉलो करना है। आपको जाना है अपने प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप लोगों को वहाँ पर सर्च करना है chrome ब्राउज़र। जब आप लोग chrome लिखेंगे तो वहाँ पर आपको chrome का इंटरफेस आ जाएगा। chrome जब आ जाए तो उसमें एक ऑप्शन होगा, अगर आपका पहले से अपडेट है तो कोई बात नहीं, अगर उसमें लिख के आ रहा है कि अपडेट, chrome ब्राउज़र खोलने के बाद वहाँ पर अपडेट लिख के आ रहा है तो आप लोग को इसको टैप कर देना है अपडेट को, और आपका जो ब्राउज़र है वो अपडेट हो जाएगा। आपका ब्राउज़र प्रॉपर वर्क करने लगेगा। आप लोगों को अपडेट करने के बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। अगर आपका ब्राउज़र अभी भी वर्क नहीं कर रहा तो इसके बाद आप लोगों को अपने ऐप को अनइंस्टॉल कर देना है chrome को। उसके बाद फिर से इंस्टॉल करके अपनी लॉगिन करके जीमेल आईडी फिर से वर्क कर सकते हैं आप लोग।